वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ten of cups. Ten of cups का कार्ड टैरो में कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन, कंटेंटमेंट की बात करता है, कहीं लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ बहुत एक ब्यूटीफुल बॉन्डिंग की बात करता है। क्योंकि ये कार्ड आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, तो कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में इसी तरीके की एनर्जीज रहते हुए दिख रही हैं, यानी कि जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आप चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक हैप्पीनेस, जॉय आपको मिलती हुई दिख रही है। इनफैक्ट देखिए ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपकी हैप्पीनेस का सोर्स मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें नहीं हैं, कहीं रिलेशनशिप्स हैं जो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में बिल्डअप कर रहे हैं, बिल्ड कर रहे हैं, या फिर you know जो भी काम आप कर रहे हैं उससे आपको बड़ी सेटिस्फेक्शन मिल रही है, बड़ा you know उसको आप एंजॉय कर रहे हैं, उसकी वजह से एक हैप्पीनेस आप महसूस कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसे से रिलेटेड कोई नुकसान होगा, हो सकता है कि फ़ायदा हो, हो सकता है उतना फ़ायदा ना हो, लेकिन you know आपकी खुशी की का सोर्स या फिर रीज़न मनी, पैसा नहीं, अगेन रिलेशनशिप्स रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ आपका रिलेशनशिप बेहतर हो रहा है। हो सकता है आप उनके साथ ज़्यादा you know eating, drinking, merry making कर रहे हैं, ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आपको उनसे बहुत एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिल रही है, या फिर आप उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, यानी कि बहुत ही एक कोऑपरेटिव, बहुत ही एक सपोर्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और ये भी हो सकता है कि कैप्रिकॉन्स पीछे किसी चीज़ पे आप काम कर रहे थे, वो इस वीक कंप्लीट हो रहा है और ये चीज़ आपको बहुत एक हैप्पीनेस दे रही है। ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में ना आप बहुत ज़्यादा सोशलाइज नहीं कर रहे हैं, आप बहुत एक्टिवली किसी भी इंसान के साथ मिल नहीं रहे हैं, अपनी तरफ से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप थोड़ा सा बैक सीट लेना चाह रहे हैं, आप थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ करना चाह रहे हैं। और इसका मतलब ये नहीं है कि आप परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं या कोई चीज़ ख़राब हो रही है। इनफैक्ट हाई प्रीस्टेस का कार्ड भी कंटेंटमेंट की बात करता है, सेटिस्फेक्शन की बात करता है। तो दोनों ही फ्रंट्स में किसी ना किसी लेवल के, किसी ना किसी लेवल पे एक तसल्ली रहती हुई दिख रही है, एक इत्मीनान रहता हुआ दिख रहा है। और पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा you know एक ये इत्मीनान और तसल्ली वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। जो भी आप चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जल्दबाजी नहीं करनी, इम्पल्सिव नहीं होना, अच्छे से सोचो, अच्छे से समझो और फिर चीज़ों को करो।
बहुत वाइजली आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं और हो सकता है अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस या फिर आपके पर्सनल फ्रंट में जो भी चीज़ें चल रही हैं आप इस वीक सबसे या किसी से भी शेयर नहीं करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं या फिर you know आप शेयर नहीं कर रहे हैं तो अपने आप ही एक सीक्रेसी मेंटेन हो रही है। और कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए भी हो सकता है कि कोई इंसान है आपके पर्सनल फ्रेंड में, उनकी तरफ से आपको ऐसे लग रहा है कि भाई वो आपसे खुल के नहीं चीज़ों को शेयर कर रहे हैं, वो एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं। ऑल इन ऑल दोनों फ्रंट्स अच्छे जाते हुए दिख रहे हैं, ये हफ्ता आपका ठीक जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्टार ग्रेजर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सेट योर साइट्स हायर। तो देखिए लिटरल इसको मैं ट्रांसलेट करूँ तो ये कार्ड कहता है ऊंचा सोचें, you know बड़ा सोचें, छोटी-छोटी चीज़ें जो हमें कभी-कभी बॉदर करती हैं, हमारी एनर्जीज़ को ड्रेन करती हैं, हमें लाइफ में पीछे लेकर जाती हैं, उनके बारे में ना सोचें, उनको लेकर परेशान ना हो, अपने you know goals बड़े बनाएं और उन गोल्स पे आप फोकस करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट।
कैसा रहेगा। आपके लिए भी शुक्र है, अच्छी खबर है कि ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त से टिल थर्ड ऑफ सितंबर आप भी अल्लाह के फजल से सेफ जोन में हैं। ज़ाती ज़िंदगी में भी अमन सुकून रब के हुक्म से रहेगा। फाइनेंशियल मामलात भी रब के हुक्म से रिजॉल्व होते हुए नज़र आते हैं। आपने अगर कहीं ट्रैवल करना है, आपने अगर आपने कहीं सफ़र करके जाना है तो भी सितारे की जो पोजीशन है आपकी फेवर में है। और थर्ड जो है अगस्त तक जो है, सॉरी थर्ड सितंबर तक जो है रिश्ते हो गए, होम फ्रंट हो गया, कोई भी ऐसे मामलात जो रिश्तों से रिलेटेड हैं, डोमेस्टिक सफ़र से रिलेटेड हैं, घर से रिलेटेड हैं, बहन भाइयों से रिलेटेड हैं, माँ बाप से रिलेटेड हैं, कैप्रिकॉर्नियंस इस हफ्ते की पोजीशन जो है उसमें तो आप सेफ हैं। तो आप इन मामलात को बिल्कुल रिजॉल्व कर सकते हैं बातचीत के ज़रिए या टेबल टॉक के ज़रिए, एक ही चीज़ हो गई। तहम्मुल के साथ जो है आपकी बात सुनी भी जाएगी, आपके मौक़िफ़ को समझा भी जाएगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह सितारे की जो पोजीशन है वहाँ पे बिल्कुल सेफ आती है। और गुड लक अल्लाह करे रोमांस एरिया में कैप्रिकॉर्नियंस को मज़ेदार क्लिक हो सकता है रोमांस एरिया में। और उसके अलावा जो है आपके बच्चों वाले हाउस में गुड लक अल्लाह के हुक्म से हो सकती है।
बच्चों से रिलेटेड कोई खुशी, कोई प्यारी खबर, या जिनको औलाद नरीना की ख्वाहिश है, या जो लोग बच्चों के ख्वाहिशमंद हैं, या जिनके बच्चे हैं वो उनके लिए कुछ दुनियावी आसानियाँ अल्लाह से चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इन मामलात में रब के हुक्म से आपके लिए आसानी की खबरें हैं। अल्लाह ताला सारे मामलात आप पे आसान रखें और फाइनेंशियली भी जो है अल्लाह के फजल से कैप्रिकॉर्नियंस पैसे आते भी रहेंगे। लेकिन ये मैं वादा इसमें सितारे की ज़ुबान को समझते हुए नहीं कर सकती कि वो टिकेंगे। वो जिस स्पीड से आ रहे होंगे उसी स्पीड से अखराजात की इंडिकेशन भी होती है। इसी तरह वो कैप्रिकॉर्नियंस जो स्टूडेंट्स हैं, शुक्र है अल्लाह का सितारों की पोजीशन बेहतर है, बस थोड़ा सा फोकस और थोड़ा सा अगर कोई पेपर वर्क इन दिनों में देना है तो ज़रा विजिलेंट रह के दीजिएगा कि कोई तहरीरी गलतियां आपसे ना हो, यानी रिटन वर्क में आप लोगों से कोई मिस्टेक्स ना हो। दूसरा, अगर कोई आपके पेपर वर्क से रिलेटेड काम है, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह वो भी रिजॉल्व हो जाएंगे नेक्स्ट वीक में। यहाँ पे कैप्रिकॉर्नियंस उन मामलात के रिजॉल्व होने की अच्छी खबरें हैं। बैरून मुल्क अगर सफ़र करना है तो भी सितारों की पोजीशन सेफ है। वार्निंग किन के लिए कैप्रिकॉर्नियंस? हमारे वो कैप्रिकॉर्नियंस जो बिजनेस एरिया के अंदर हैं उनके लिए वार्निंग है। उनको बहुत ध्यान के साथ जो है वो इस वक्त कोई भी डील करनी है, जल्दबाजी में कोई काम उन लोगों ने नहीं करना, ज़रा सा इसमें आपने विजिलेंट रहना है। वो कैप्रिकॉर्नियंस जो लोग जो है जो कोई लाइमलाइट में हैं, पॉलिटिशियंस हैं, कि ये वाला जो टाइम है, ये जो 27 अगस्त यानी 27 अगस्त से जो शुरू हुआ है, ये आपकी रेपुटेशन को, आपकी साख को डेंट ना डाला जाए। इसी तरह सोशलाइजिंग करते हुए भी ध्यान दीजिएगा। वो लोग जो लाइमलाइट में हैं, कोई भी स्टेटमेंट देते हुए बहुत केयरफुल हो के, क्योंकि ये ना हो कि कोई स्टेटमेंट कल को आप ही के अगेंस्ट ना चली जाए, आप ही के गले ना पड़ जाए। तो इन मामलात में ज़रा सा आपने एहतियात करनी।
की तरफ। अब यूं समझ लीजिए हमारे कैप्रिकॉन दोस्त, यूं समझ लीजिए कि जैसे पैसा, काम, कारोबार, रेपुटेशन आप पर मेहरबान है। आप जिस काम को हाथ लगाएंगे वो काम होता दिखाई देता है। ये हो सकता है आपकी जो वाइब्स है वो आपके नाम को, आपके रिकग्निशन को, यानी कि आपको ऐसे लोग मिल सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आप कोई काम करना चाहते हैं, सिंबॉलिकली आप कोई काम करना चाहते हैं, आपके पास स्किल है लेकिन पैसा नहीं है, तो आपको पैसा लगाने वाला या इन्वेस्टर मिल जाएगा। दिस इज द सिनेरियो. जो आप करना चाहते हैं आपको वो करने के लिए आपको मदद मिलेगी। आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन के हवाले से थोड़ा सा केयरफुल रहना है क्योंकि मिस कैलकुलेशन मिस्टेक्स हो सकती हैं। कैलकुलेशन में आप जानते हैं, ये पहले भी, भी मैंने कहा है कि आपको पता है कि एक सिफर से या एक नुक्ते से कितना फ़र्क पड़ सकता है। सो आपने बहुत ज़्यादा कैलकुलेट अपनी कैलकुलेशन को दुरुस्त रखना है। उसके साथ एक और सिचुएशन भी है, ये हफ्ता ऐसा आपको फील होगा कि जैसे कुछ होने लगा है, जैसे कुछ होने वाला है, जैसे कोई आ रहा है, ये एक फीलिंग है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग है। ये फीलिंग क्यों है ये मैं आपको अगले हफ्ते बताऊंगी, लेकिन ये एक फीलिंग आपके अंदर से इसी हफ्ते शुरू हो जाएगी कि जैसे कोई आ रहा है, कुछ होने वाला है, कोई अच्छा होने वाला है। It's a positive feeling. So इस पर हम नेक्स्ट वीक बात करेंगे। सो ये हफ्ता जो है ये आपके लिए ओवरऑल एक कामयाबी लेके और कामयाबी के साथ आपकी मंजिलें आसान करता हुआ नज़र आता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आप हैं किस स्टेट ऑफ माइंड में, क्योंकि हमारे जो कैप्रिकॉन दोस्त हैं ये इनका स्टेट ऑफ माइंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कभी बहुत सारा कुछ सही चल रहा होता है और इनको लगता है डिप्रेशन की फीलिंग इनके अंदर पैदा हो जाती है और इन्हें सब कुछ डार्क एंड ब्लू लगता है। सो आपने कोशिश ये करनी है कि आप चीज़ों को ब्राइट एंड ब्यूटीफुल देखें। सो डार्क एंड ब्लू अगर आपका स्टेट ऑफ माइंड है तो आप अच्छे भले हालात को भी बुरा समझने लग जाते हैं। सो ये एक चीज़ है जो हर कैप्रिकॉन को अपनी लाइफ में सीखनी पड़ती है। तो इस हफ्ते जो हालात हैं they are bright and they are beautiful. आपकी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है आपके दुश्मन एक एक करके आपकी आंखों के सामने बेनकाब होते चले जाएंगे और जिन्होंने आप पर झूठ और बोहतान लगाया था वो खुद बेनकाब होंगे या सबको पता चल जाएगा झूठा कौन है सच्चा कौन है। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है कि टाइम मैनेजमेंट एक बहुत बड़ा मसला है। इस टाइम मैनेजमेंट को आपने केयरफुली हैंडल करना है। हो सकता है कि आपको आ, सही वक्त आ, आपके हाथ से मिस हो जाए। सो आ, ये इसका ध्यान रखिएगा। उसके बाद लव वाइब कह रही है यू आर अट्रैक्टिंग अटेंशन, बहुत ज़्यादा अटेंशन अट्रैक्ट कर रहे हैं। चलते फिरते लोग आपसे दोस्ती करने के ख्वाहिशमंद <laughs> दिखाई देते हैं। ये चलते फिरते लोग आपको कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं, पॉजिटिव कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं। और फाइनेंसेस और एजुकेशन में बहुत गलतियां हो सकती हैं, नेग्लिजेंस हो सकती है, केयरलेस मिस्टेक्स हो सकती हैं। सो केयरलेस मिस्टेक्स को अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। आपका इस हफ्ते का जो लकी स्टोन है वो बन रहा है ओपोलाइट। ओपोलाइट ये इस तरह का स्टोन होता है जो कलर दूधिया सा एक पत्थर होता है ओपोलाइट, ये आपका स्टोन है। और वैसे इसको अपने साथ अक्सर रखने की कोशिश कीजिए, किया कीजिए, क्योंकि ओपोलाइट जो है इसकी एक ख़ास एनर्जी होती है ओपोलाइट में जो कैप्रिकॉन को बहुत ज़्यादा सूट करती है। आपका इस हफ्ते का लकी चार्म कमल का फूल बन रहा है। ये इस तरह से कमल का फूल है, ये आपका लकी चार्म बन रहा है। इस आपका डिवाइन मैसेज इस हफ्ते का कह रहा है कि रिश्तों की हिफाजत करें, चाहे खून के हों या एहसास के। ज़रूरी नहीं एक दूसरे से मोहब्बत करें, इतना ही काफ़ी है कि एक दूसरे के दुश्मन ना हो। अब मूव।